स्टार्ट करते हैं। वेबसाइट रिलेटेड मैं इन्फॉर्मेशन बताता हूँ, मेरी स्क्रीन शेयर करके, ठीक है।
जो हमारे क्लोज हमारे क्लोज हैं वही मतलब प्रूफ मांगते हैं, बाकी तो हमारे ऑनलाइन काम करते हैं।
मैं अपनी स्क्रीन शेयर करता हूँ। तो guys today we will discuss about in this video कि कैसे हम uh, जो हमारी अर्नर कम्युनिटी की वेबसाइट है कैसे उसमें विड्रॉ लगा सकते हैं, कैसे आईडी क्रिएट करनी होती है और क्या-क्या चीज़ों का क्या-क्या यूज़ होता है, मैं वो सब सारी चीज़ें शेयर करता हूँ, ठीक है। तो हम अर्नर कम्युनिटी की वेबसाइट को ओपन करने के लिए EARNERSCOMMUNITY डॉट कॉम आपको लॉगिन करना है और हमारा लर्नर्स कम्युनिटी की वेबसाइट तैयार हो चुकी है, ठीक है। तो अब यहाँ पर आपको जाके लेफ्ट हैंड साइड में जाके लॉगिन करना है एंड रजिस्टर करना चाहें डायरेक्टली यहाँ पर रजिस्टर कर सकते हैं। रजिस्टर करना है किसी को तो यहाँ पर अपना स्पॉन्सर आईडी, जैसे कि मेरा तुषार 2023 है, तो रजिस्टर आईडी डाल देना है। फिर उसका यूज़र आईडी क्रिएट करना है, नाम, email ID, mobile number, country select करना है, उसका स्टेट, ठीक है। कंट्री अगर वो कहीं का भी हो तो कोई ज़रूरी नहीं है, कहीं मतलब जैसे कि अगर वो रशिया में हो कहीं अगर मेंशन नहीं है तो किसी और कंट्री को भी हम मेंशन कर सकते हैं। धीरे धीरे करके यहाँ पर चार बाकी की चीज़ें मेंशन हो जाएंगी। अगर आपका कोई भी सिटी मेंशन नहीं है तो आप कोई और सिटी भी डाल सकते हो, ठीक है, क्योंकि हम इसको ग्लोबली कर सकते हैं, कहीं पर भी कर सकते हैं इस बिजनेस को। पासवर्ड के लिए आपको ध्यान रखना है, आठ, अ, वर्ड का आपका मिनिमम पासवर्ड होना चाहिए और अल्फा न्यूमेरिक और स्पेशल करेक्टर ऐड होना चाहिए, जैसे कि मेरा Tushar at the rate one two three, ठीक है। अगर सनम नाम है तो Sanam at the rate one two three, ठीक है। खुशी नाम है तो Khushi at the rate one two three या थ्री टू वन, जो भी आपको रखना है। एक अल्फा न्यूमेरिक करेक्टर आपको रखना, अल्फा मतलब कि अल्फ़ाबेट होना चाहिए, न्यूमेरिक न्यूमेरिक का मतलब न्यूमेरिकल्स होने चाहिए, और स्पेशल करेक्टर का मतलब जैसे कि एट द रेट हो गया, ठीक है। जैसे कि अगर मैं यहाँ पर आपको क्रिएट करके दिखाऊँ तो जैसे कि मैंने तुषार, ठीक है, T U S H A R at the rate three two one कर दिया, ठीक है। स्पेशल करेक्टर में मैं हैश टैग ऐड कर सकता हूँ, डॉलर ऐड कर सकता हूँ, ठीक है। ये स्पेशल करेक्टर्स होते हैं जो इनमें से हम जाके कुछ ऐड कर सकते हैं, ठीक है। यहाँ पर आपको पासवर्ड का शो नहीं कर रहा होगा क्योंकि यहाँ पर एक सिक्योरिटी लगी हुई है जिसकी वजह से आप पासवर्ड को देख नहीं सकते हो। मैंने जस्ट आपको बता दिया। तो उसका यूज़र आईडी बनाना चाहें तो हम यूज़र आईडी बना सकते हैं, जैसे कि, अ, किसी का भी अब, अ, आईडी क्रिएट करना चाहते हैं तो जैसे कि मैं अपना ही अपना राहुल के नाम से, राहुल ट्वेंटी वन के नाम से मैंने आईडी क्रिएट करी, ठीक है। तो हमें यहाँ पर चेक के ऊपर क्लिक करना है, द यूज़र नेम अवेलेबल, अगर अवेलेबल है तो हम यहाँ पर आईडी क्रिएट कर सकते हैं, अगर नॉट अवेलेबल आता है तो हमें चेंज करना होगा। यहाँ पर अपना न-, उसका नाम डाल सकते हैं राहुल मिश्रा करके, ठीक है। और लेफ्ट या राइट अगर ऑलरेडी सेलेक्टेड है, देखो हम अपनी वेबसाइट के अंदर भी दे सकते हैं, हम डायरेक्टली किसी का बना रहे हैं तो खुद से सेलेक्ट कर सकते हैं लेफ्ट या फिर राइट, ठीक है। अगर वेबसाइट से देना तो ऑलरेडी सेलेक्टेड होगा, कोई चेंज नहीं कर सकते। यहाँ पर उनका ईमेल आईडी मेंशन करना है, मोबाइल नंबर मेंशन करना है, ठीक है। मैं जस्ट, और एक ईमेल आईडी मोबाइल नंबर से हम कितनी आईडी क्रिएट कर सकते हैं, तीन, ठीक है, उससे ज़्यादा हम क्रिएट नहीं कर सकते हैं। तो तुषार वेला ट्वेंटी वन इस तरीके से करके हमें आईडी क्रिएट कर देनी है simple, twenty one at the rate Gmail dot com, इस तरीके से हमने यहाँ पर डाला, मोबाइल नंबर डाला, ठीक है, और कंट्री सेलेक्ट करा इंडिया, ठीक है, सेलेक्ट स्टेट करा, ठीक है, गुजरात कर देते हैं, सेलेक्ट सिटी करा, बढ़िया सिटी कौन सी है, राजकोट या सूरत डाल देते हैं, ठीक है, और पासवर्ड हमने यहाँ पर बना के डाल दिया, ठीक है। आप यहाँ पर पासवर्ड आपको दिखाई नहीं देगा क्योंकि सिक्योरिटी लगी है, इस वजह से स्क्रीन रिकॉर्डिंग के अंदर ये चीज़ें आएंगी नहीं। तो पासवर्ड बनाया और पासवर्ड बनाते ही, ठीक है, ये अभी बनेगी नहीं आईडी क्योंकि मैं ईमेल आईडी और I accept the user agreement, ये I accept के ऊपर आपको कर देना है क्लिक, ठीक है, और फिर उसके बाद आपको रजिस्टर के ऊपर क्लिक कर देना है। रजिस्टर करते ही आपका password and confirm password should be same, आपका रजिस्टर करते रजिस्टर हो जाएगा आईडी, ठीक है। ये सिंपल सा प्रोसेस है। अभी मैं लॉगिन करके अंदर की चीज़ें आपको दिखाता हूँ। बैक टू लॉगिन के ऊपर करना है और लॉगिन के ऊपर कर देना है, आपको इस चीज़ें आती होंगी, लॉगिन के ऊपर करना है। ये हमारा इस तरीके से डैशबोर्ड आ जाएगा। आपका इस स्टार्टिंग के अंदर आपको लिंक दिखाई देगा, एक लेफ्ट लिंक और एक राइट लिंक, जिस भी लिंक से आप प्रमोट करना चाहो। और जो भी लिंक है, देखो हमारी वेबसाइट के अंदर चीज़ें धीरे धीरे करके अपडेट हो रही हैं। कॉपी लिंक यहाँ से करोगे तो लिंक कॉपी हो जाएगा और किसी के साथ भी आप शेयर कर सकते हो। लेफ्ट का शेयर करना है तो लेफ्ट का, राइट का शेयर करना है तो राइट का हम शेयर कर सकते हैं, ठीक है। राइट हैंड साइड में आपका यूज़र नेम लिखा हुआ है और आपका नाम लिखा हुआ है और welcome लिखा हुआ है, यहाँ से हम लॉग आउट कर सकते हैं। और अगर आपको प्रोफाइल चेंज करनी है तो जो प्रोफाइल फोटो लगी हुई है उस प्रोफाइल के ऊपर क्लिक करना है। तो यहाँ से थोड़ा सा नीचे स्क्रॉल करोगे, चूज़ फाइल के अंदर जाओगे और यहाँ से आप जाके फोटो सेलेक्ट कर सकते हो और अपडेट कर सकते हो, ठीक है। तो सिंपल है, स्क्वायर के अंदर करना है, जो भी आप फोटो डाल रहे हो उसको स्क्वायर के अंदर मेंशन कर देना है, स्क्वायर होनी चाहिए आपकी फ़ोटो, ठीक है। और उसके बाद आपका टू डेज अर्निंग ये हो गया, last seven days earning, thirty days और टोटल अर्निंग। और एक्टिव टीम यहाँ पर दिखाता है, डायरेक्ट रेफरल यहाँ पर आपको टोटल डायरेक्ट रेफरल्स दिखाता है, जो एक्टिव है आपको नीचे दिखाएगा यहाँ पर एक्टिव थर्टी सिक्स है। और टोटल जो लगा लो कि जिन जिन लोगों को आपने रेफर किया उन्होंने एक्टिव नहीं करा है तो वो यहाँ पर शो करेगा। टोटल टीम भी आपको यहाँ पर दिखा देगा, ग्यारह सौ तिहत्तर लोगों की हो चुकी है, लेकिन एक्टिव टीम चार सौ पिचासी लोगों की। यहाँ पर आपको जो जो भी इनकम्स होती हैं वो आपको यहाँ पर सारी इनकम शो कर देगा। और टोटल विड्रॉल हो गया, ये नीचे शो कर देगा। एक्टिव फंड वॉलेट के अंदर कितना पेमेंट है, ठीक है, कितना फंड है, मेन वॉलेट बैलेंस के अंदर कितना फंड है यहाँ पर आपको शो कर देगा। टोटल रेफरल के अंदर टोटल टीम और एक्टिव रेफरल्स, ये सारी चीज़ें आपको पता है होंगी चीज़ें, ठीक है। आपकी जो जो भी इनकम होती है स्पॉन्सर बोनस से, जो कि डायरेक्ट इनकम होती है, टीम बिल्डिंग बोनस से टू सेवेंटी नाइन डॉलर आ चुका है, ठीक है, जो कि हमारा टीम बिल्डिंग बोनस होता है। ऑटोमेशन से यहाँ पर कितना आ चुका है, मेरा गाइस ऑटो पुल भी कंप्लीट हो चुका है ट्वेंटी फोर डेज़ के अंदर। रैंक बोनस है, rank bonus, weekly performance bonus है जो हमारा वीक के अंदर परफॉर्म करते हैं, तो यहाँ पर उसको क्लिक करेंगे तो यहाँ से ओपन भी हो जाएगा। तो यहाँ पर देख सकते हैं कि कितना कितना ये किस वीक के अंदर कितना आया है, ओके गाइस, तो अभी हम चलते हैं डैशबोर्ड के अंदर। पहला पहला प्रोफाइल के अंदर आपको व्यू प्रोफाइल के ऊपर क्लिक करना है। यहाँ पर आप अपना स्पॉन्सर नाम, आपका नाम, आपका ईमेल आईडी और आपका वैलेट एड्रेस क्या है जो आपने अपडेट करा हुआ यहाँ पर वो चेक कर सकते हैं। सेकंड अपडेट प्रोफाइल के अंदर आपको अगर विड्रॉल करना है, विड्रॉल करने के लिए आपको सबसे पहले यहाँ पर टी आर सी ट्वेंटी का एड्रेस डालना है। तो कहाँ से करना है उसको बाद में स्टेप देखते हैं। आप अपने यहाँ पर नाम चेंज कर सकते हो, मोबाइल नंबर और ईमेल आईडी चेंज नहीं कर सकते हैं, ठीक है। तो और अपना नाम चेंज कर सकते हैं हम यहाँ पर, कंट्री चेंज कर सकते हैं, स्टेट चेंज कर सकते हैं, डिस्ट्रिक्ट चेंज कर सकते हैं और वैलेट एड्रेस चेंज कर सकते हैं। आपने वैलेट एड्रेस डाला, I S F term and condition और अपडेट के ऊपर क्लिक कर दिया तो अपडेट हो जाएगा, ठीक है। उसके बाद हम करते हैं रजिस्ट्रेशन के ऊपर। अगर यहाँ पर न्यू रजिस्ट्रेशन करना, आईडी के ऊपर अंदर भी हम न्यू रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं, ठीक है। आप देख सकते हैं यहाँ पर उनका जो भी स्पॉन्सर आईडी वो डालना है, लेफ्ट और राइट डालना है और यहाँ पर आप उनका एक आईडी क्रिएट कर सकते हो। पासवर्ड बनाना है, ट्रांजैक्शन पासवर्ड बनाना है और सबमिट कर देना है, ठीक है। आईडी के अंदर से भी हम रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं किसी भी पर्सन का। उसके बाद हम आ जाते हैं नेक्स्ट स्टेप के ऊपर, टीम डिटेल्स, ठीक है। टीम डिटेल्स के अंदर पहला डायरेक्ट रेफरल। डायरेक्ट मतलब कि आपने जिन जिन लोगों को डायरेक्ट ज्वाइन करवाया है टोटल यहाँ पर आ जाएंगे कितने लोगों को आपने डायरेक्ट आईडी क्रिएट कर दिया है। ज्वाइन मेंबर्स के ऊपर जिन जिन लोगों ने ज्वाइन करा हुआ है, ठीक है, यहाँ पर टोटली टोटल ही शो करेगा आपको, ठीक है। ज्वाइन मेंबर में जिन्होंने सिर्फ ज्वाइन करा, एक्टिव नहीं करा है। पेड मेंबर के अंदर जिन्होंने पेड करा है, ठीक है, ये पेड वाले मेंबर्स आ गए। पेड मेंबर मेंबर के ऊपर क्लिक करके आपको सर्च के ऊपर क्लिक कर देना है और यहाँ पर जो पेड मेंबर्स है वो आ जाएंगे। लगभग थर्टी फाइव लोगों ने पेड किया हुआ है, ठीक है। वहाँ पर आपको थर्टी लगभग जिन्होंने अपग्रेड भी करा तो उनका उनका भी यहाँ पर शो करेगा, ठीक है। इस तरीके से हम यहाँ पर चेक कर सकते हैं किन किन लोगों ने अपडेट करा है। डेट के साथ देखना चाहें तो हम यहाँ पर डेट के साथ भी देख सकते हैं, जैसे इस वीक के अंदर कितने डायरेक्ट हुए हैं हमारे डायरेक्ट रेफरल्स। तो यहाँ पर हम डेट के ऊपर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर डेट के ऊपर मेंशन करेंगे, जैसे कि हमें देखना हो इस वीक का सोलह तारीख से लेके और हमें देखना हो इस डेट का, आज कितनी डेट हो गई, ट्वेंटी फाइव, तो ट्वेंटी फाइव के ऊपर क्लिक करेंगे और पेड मेंबर के ऊपर क्लिक करेंगे और सर्च कर देंगे, ठीक है। सर्च के ऊपर क्लिक करा तो जो इस वीक के अंदर ज्वाइन करें वो आपके यहाँ पर आ जाएंगे, किस किन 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 लोगों ने आपके साथ स्टार्ट किया है। तो ये ग्यारह लोगों ने इस वीक के अंदर आपके साथ स्टार्ट किया डायरेक्ट ने। टोटल टीम देखना है तो यहाँ पर टोटल डाउनलाइन आपको शो कर देगा। सेम तरीके से हम यहाँ पर join members, paid members, paid member के ऊपर क्लिक करना है, सर्च के ऊपर क्लिक कर देना, आपके पास सारी की सारी लिस्ट आ जाएगी, ठीक है। आप ये देख सकते हो जितने भी लोगों ने आपकी टीम में कौन कौन से लेवल के ऊपर स्टार्ट करा हो, सॉरी क्या बोलते हैं, कौन कौन से पैकेज से स्टार्ट करा, कौन कौन सा उसका स्पॉन्सर है, किस किस डेट को उसने स्टार्ट किया था, वो सब यहाँ पर शो कर देगा डेट वाइज। जितना नीचे जाओगे उतनी आगे आगे वाली डेट आती चली जाएगी, ठीक है। उसके बाद हमारा टीम लेवल डाउनलाइन, जो हमारे लेवल्स के अंदर टीम है, ठीक है, फर्स्ट लेवल, सेकंड लेवल, जो लेवल इनकम हमें आती है तो यहाँ पर हम सर्च करके देख सकते हैं कौन कौन से लेवल के अंदर हमारी टीम है। ये आपको देखो लेवल दिखा देगा, one two three four ten eleven twelve sixteen, sixteen level तक भी टीम पहुँची हुई है, सत्रह लेवल। ये राइट हैंड साइड के अंदर आप देख रहे होगे सारी टीम कौन कौन से पैकेज से स्टार्ट करा है, ठीक है। स्पॉन्सर आईडी, इंट्रोड्यूसर आईडी कौन सा है, नाम क्या है, ज्वाइनिंग डेट क्या है और उनकी यूज़र आईडी क्या है, यहाँ पर आपको सब मेंशन कर देगा, सब मतलब कौन कौन से लेवल के ऊपर ज्वाइन हो रहे हैं। आप डेट से भी मैं देख सकते हो कि इस वीक के अंदर कौन से लेवल के अंदर है। जैसे कि अगर मैं इस वीक के अंदर देखूँ, डेट के ऊपर क्लिक करा तो इसके ऊपर क्लिक कर दिया और सर्च कर दिया, लगभग जो यहाँ पर शो कर रहा है इस वीक के अंदर, सेकंड के ऊपर क्लिक करेंगे तो सेकंड पेज का भी हमें यहाँ पर शो कर देगा। तो टोटल जो लगी है 126 आईडी लगी हैं इस वीक के अंदर, 126 आईडी किस किस पैकेज से लगी हैं, कौन कौन से लेवल के ऊपर आप देख सकते हो, डेट एंड टाइम सब कुछ मेंशन हो रहा है यहाँ पर। तो यहाँ पर सब कुछ देख सकते हैं हम किस किस के स्पॉन्सर से, एवरीथिंग, ओके। उसके बाद हम यहाँ पर देख सकते हैं ट्री व्यू। ट्री व्यू के अंदर सिंपल है लेफ्ट और राइट, ये आपका लेफ्ट हो गया, ये आपका राइट हो गया, सिंपल। राइट के अंदर जो आईडीज़ लगी हैं आपको यहाँ पर शो कर देगा राइट से। यहाँ पर नीचे नीचे स्क्रॉल करते जाओगे तो जो हमारे राइट के अंदर जो भी स्ट्रक्चर देखना चाहें हम यहाँ पर उसकी यूज़र आईडी भी डाल के देख सकते हैं। किसी की भी आपको यूज़र आईडी डालनी हो, जैसे कि राहुल सात सौ छियासी करके मैंने एक आईडी थी जो मेरे को याद आ रही है। तो इसके नीचे का स्ट्रक्चर कहाँ पर कौन कौन से पर्सनस हैं, किसका लेफ्ट राइट चला हुआ, आप सब यहाँ से देख सकते हो, ठीक है। इस तरीके से हम यहाँ पर सिस्टम के अंदर सारी चीज़ें देख सकते हैं। उसके बाद आते हैं वैलेट ट्रांसफ़र और सॉरी टीम डिटेल के अंदर आ गया टीम लेवल स्ट्रक्चर। जो हमारा टीम के नीचे जो एक स्ट्रक्चर होता है उसको हम यहाँ पर देख सकते हैं, ठीक है। जैसे कि मैंने जो हमारे मेरे फर्स्ट लेवल जो हो गया, जो मैंने डायरेक्ट ज्वाइन लोगों को ज्वाइन करवाया हुआ है वो यहाँ पर आप देख सकते हो, ठीक है। जैसे कि सात भाई, सात ने किन किन लोगों को ज्वाइन करवाया यहाँ पर देख सकते हैं। उसके बाद नीचे कौन कौन है, इस तरीके से हम पूरा का पूरा स्ट्रक्चर देख सकते हैं, ठीक है। ये देखिए किन किन लोगों को नीचे नीचे स्पॉन्सर मारा हुआ है, तो ये मस्त चीज़ है। यहाँ से आप अपना पूरा का पूरा स्ट्रक्चर देख सकते हो लेवल वाइज, ठीक है। अशरफ आलम भाई ने किन किन लोगों को ज्वाइन करवाया है, फिर यहाँ पर हम नीचे जाएंगे, प्लस आपको पूरा स्ट्रक्चर शो करता जाएगा यहाँ पर नीचे से नीचे, जो जो भी आईडी एक्टिवेट हो रखी होंगी जहाँ जहाँ पर भी, ठीक है। यहाँ से हम टीम लेवल स्ट्रक्चर देख सकते हैं अपना लेवल वाइज स्ट्रक्चर। उसके बाद फंड एरिया के अंदर आ जाते हैं, ऐड फंड करना होता है, ठीक है। ऐड फंड के ऊपर मैंने स्पेशल एक वीडियो बनाई रखी है। ऐड फंड के ऊपर क्लिक करोगे, यहाँ पर आपको अमाउंट डालना है, कितना भी ऐड करना है, ठीक है। वो बाइनेंस के ऊपर जाना, पहले आपको बाइनेंस से डॉलर परचेज करना है।
सभी के लो, लोगों के फ़ोन में बाइनेंस एप्लीकेशन होगी, तो वहाँ से फंड डॉलर ऐड कर लेना है। ये स्पेशल वीडियो बना रखी है, यहाँ पर आपको रिक्वेस्ट डालना है। जैसे आपने 200 डॉलर ऐड करना है तो 201 डॉलर जितना वहाँ पर आपने करा है, आपके बाइनेंस के अंदर one ninety nine dollar, दो सौ डॉलर है, तो यहाँ पर आपको 200 डाल देना डाल देना और एक सौ निन्यानवे डॉलर आपको यहाँ पर आ जाएंगे, ठीक है। एक डॉलर चार्ज कटता है, ये ट्रांजैक्शन फ़ीस होती है। वैलेट के अंदर ACTIVATION वैलेट के अंदर आपके डेट, जो भी आप जिस डेट को आप डॉलर ऐड कर रहे हो वो डॉलर आप वो डेट आपको डाल देनी है। 25 तारीख आपने जैसे डाल दिया, आज अगर ऐड कर दें। पेमेंट मोड कौन सा, क्यू आर कोड, तो क्यू आर कोड करोगे तो नीचे क्यू आर कोड आ जाएगा। टी आर सी ट्वेंटी का एड्रेस चाहिए तो वहाँ से स्कैन कर सकते हैं, मतलब यहाँ पर ये एड्रेस को कॉपी करना है और विड्रॉल के अंदर जाके एड्रेस को पेस्ट कर देना है और डन कर देना है ट्रांजेक्शन, अपना जो भी पासवर्ड होता है वो डाल के। और जो भी, हाँ एक और चीज़ यहाँ पर आपने चूज़ फाइल करना है, जो भी आपने डॉलर ऐड करना है उसका स्क्रीनशॉट लेके यहाँ पर ऐड कर देना है। ये मैंने इसकी वीडियो बना रखी है डेडिकेटेड, आप उसके अंदर देख सकते हो। उसके बाद ऐड फंड हिस्ट्री के अंदर देख सकते हो, अब यहाँ पर एरर शो हो रहा है, तो यहाँ पर अपना जो जो भी आपने फंड ऐड किया हुआ सब यहाँ पर आपको मेंशन हो जाएगा कि आपने जिन जिन जितनी बार भी फंड ऐड किया है। ACTIVATION के अंदर आप अपने एक्टिव आईडी एक्टिवेट कर सकते हो। आईडी एक्टिवेट करने के लिए भी मैंने बता रखा है, एक सेकेंड। आईडी ACTIVATION के अंदर ACTIVATION के ऊपर क्लिक करना है, यहाँ पर आपको यूज़र आईडी डालनी है, जिस भी पर्सन की आपको आईडी एक्टिवेट करनी है यहाँ पर उसका नाम आ जाएगा। पैकेज सेलेक्ट करना है, ठीक है, जो भी पैकेज है, ठीक है। यहाँ पर हम कोई आईडी डाल के देखते हैं, राहुल सात सौ छियासी, मैंने आईडी ऑलरेडी देखो, जो अगर टॉपअप करनी है हंड्रेड डॉलर में अपडेट करनी है तो यहाँ पर सेलेक्ट पेपर, ये ऑलरेडी चालीस डॉलर से आईडी एक्टिवेट है, तो हंड्रेड डॉलर से हम यहाँ पर आईडी को एक्टिवेट कर सकते हैं। और सेलेक्ट पैकेज करके पेड पेड पैकेज और पेड अमाउंट के अंदर आपको डाल देना है, ठीक है। और यहाँ पर आपसे ट्रांजैक्शन कोड पूछेगा, जैसे हमने मैंने क्या करा, प्रीमियम पैकेज सेलेक्ट कर दिया। सेलेक्ट करते हैं यहाँ पर प्रीमियम पैकेज और पेड अमाउंट आ जाएगा हंड्रेड डॉलर, और अपना ट्रांजैक्शन पासवर्ड डालना है और सबमिट कर देना है, ठीक है। तो आईडी एक्टिवेट हो जाती है। उसके बाद ACTIVATION हिस्ट्री, ACTIVATION हिस्ट्री के अंदर अपन देख सकते हैं कि जो जो भी हमने ACTIVATION करा हुआ है, सर्च के ऊपर क्लिक कर देंगे तो यहाँ पर आपने जो अपनी डायरेक्ट आईडी, जो आपकी खुद की जो आईडी है वो यहाँ पर मेंशन होती है डायरेक्ट आईडी के अंदर, ठीक है। हिस्ट्री कहाँ से दिखाई देती है मैं आपको बता देता हूँ। वैलेट ट्रांसफ़र के अंदर क्या होता है कि हम जो वैलेट से फंड ट्रांसफ़र कर सकते हैं, यहाँ पर अपना आपको सभी लोगों को पता होगा, मैं फिर से बता देता हूँ, जो मेन वॉलेट है उसी से हम पी टू पी कर सकते हैं। जो हमारा फंड आता है ना उसी को हम फंड को हम ट्रांसफ़र कर सकते हैं। जो हम फंड ऐड करते हैं वो हमारा ACTIVATION के अंदर जाता है, और जो हम मेन वॉलेट से अगर हम किसी को ट्रांसफ़र करते हैं वो भी ACTIVATION के अंदर जाता है, तो उस फंड से हम आईडी एक्टिवेट कर सकते हैं। और आईडी कौन कौन पर्सन कर सकता है, जो आपके आईडी, जैसे आपकी आईडी है, आपने 10 लोगों को डायरेक्ट करवाया तो उन्हीं के नीचे जो टीम है उन्हीं को आप एक्टिवेट कर सकते हो। किसी भी क्रॉस लाइन के अंदर आप आईडी एक्टिवेट नहीं कर सकते हो, आपकी टीम के अंदर ही आप आईडी एक्टिवेट कर सकते हो। अगर आपकी आईडी के नीचे अगर मैंने कोई स्पॉन्सर करा तो आप उसकी टीम में भी आईडी एक्टिवेट नहीं कर सकते। जो आपके स्पॉन्सर हैं, जिस स्पॉन्सर के थ्रू आपकी आईडी नीचे नीचे टीम बन रही है तो उन्हीं की आप एक्टिवेट कर सकते हो, ठीक है गाइस। तो ट्रांसफ़र अमाउंट के अंदर आपको सिंपल ट्रांसफ़र अमाउंट डालना है, ट्रांसफ़र अमाउंट मेंशन कर देना है।
मेंशन करने के बाद आपको जैसे कि मेरे को यहाँ पर पचास डॉलर फंड भेजना है, ठीक है। अपनी आईडी के अंदर भेजूंगा तो ACTIVATION वॉलेट के अंदर मेरी वो आईडी के अंदर चला जाएगा। अगर मुझे किसी और की आईडी के अंदर भेजना है तो यहाँ पर मैं मान के चलता हूँ राइज विद यश थ्री के अंदर भेजना है, ठीक है। तो ट्रांजैक्शन पासवर्ड और यहाँ पर डालना है, ट्रांजैक्शन पासवर्ड डालूँ, ये आईडी आ जाएगी। ट्रांसफ़र टू यूज़र नेम के नीचे आपने आईडी डाली और यशपाल सिंह फोर करके आईडी आ जाएगी। तो यहाँ पर एंटर ट्रांजैक्शन पासवर्ड आपको कर देना है और आपका फंड जो भी है वो ट्रांसफ़र हो जाएगा, ठीक है। तो अभी हम इसको डैशबोर्ड के ऊपर ही आ जाते हैं वापस से। उसके बाद हम अब यहाँ पर हम देखते हैं फंड एरिया के अंदर वैलेट ट्रांसफ़र हिस्ट्री, जो भी आप ट्रांसफ़र करते हो उसकी सारी की सारी हिस्ट्री, किस किस को कितना कितना फंड भेजा, आप यहाँ पर अपना सारा का सारा शो कर सकते हो, ठीक है। यहाँ पर आपको सारा का सारा हिस्ट्री दिखाई दे जाएगा, किस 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 को फंड ट्रांसफ़र करा है। अभी हम आ जाते हैं इनकम्स के अंदर, ये सारी की सारी इनकम्स हैं। स्पॉन्सर बोनस के अंदर आपकी जो डायरेक्ट इनकम हुई है वो यहाँ पर आपको शो कर देता है। सर्च के ऊपर डायरेक्ट क्लिक कर देना तो यहाँ से आप देख सकते हो किस किस आईडी से आपको कितना कितना डॉलर आया, किस किस डेट को, सब कुछ आप यहाँ पर बाय नेम, ठीक है, इनकम डेट, बाय लेवल और इनकम, यहाँ पर आप ये सारा चेक कर सकते हो। उसके बाद हम यहाँ पर देख सकते हैं अपना ऑटो पुल, स्टैंडर्ड बोनस का जो ऑटो पुल आया, टोटल के छः के छः ऑटो पुल मेरे आ चुके हैं, ठीक है। यहाँ पर हम देख सकते हैं जो जो भी पेड हो चुका है और यहाँ पर हम देख सकते हैं कौन कौन सी डेट को आया हुआ है। उसके बाद स्टैंडर्ड के बाद प्रीमियम के अंदर, प्रीमियम में कौन कौन सा बोनस आ चुके हैं। प्रीमियम के अंदर पाँच ऑटो पुल आ चुके हैं, छठा ऑटो पुल स्टार्ट होने वाला है। तो ये किस किस डेट को आया है, ठीक है, यहाँ पर हम सारा चेक कर सकते हैं। उसके बाद, उसके बाद हम प्रीमियम बोनस के अंदर, टीम बिल्डिंग बोनस के अंदर देख सकते हैं कि हमारा टीम सर्च करके देखेंगे यहाँ पर जितनी भी नीचे आईडी लग रही है, किस किस आईडी से कौन से लेवल के अंदर लगी है और इनकम के अंदर कितना कितना डॉलर आया है, यहाँ पर आप सब देख सकते हो, ठीक है। किस डेट को लगी है, कौन से लेवल के ऊपर लगी है, बाय उसका नाम क्या है और यूज़र नेम क्या है, ठीक है, डेट के हिसाब से दे, दे, देख सकते हैं। और प्रीमियम का देखना चाहें तो सर्च कर देंगे, प्रीमियम पैकेज से आपको दिख जाएगा, ठीक है। और अगर आप स्टैंडर्ड का देखना चाहो तो स्टैंडर्ड का देख सकते हो, ठीक है, कितना मस्त फीचर है ये। उसके बाद रैंक बोनस, हमारे रैंक बोनस के अंदर कितने रैंक कंप्लीट हो चुके हैं, ठीक है गाइस। तो पाँच लेवल देखो यहाँ पर भी गाइस अपडेट आ गया बोनस अमाउंट के अंदर, पहले यहाँ पर आता था और अब ये पूरा अलग से बन गया है बोनस अमाउंट। तो पाँच कंप्लीट हो चुके हैं और छठा यहाँ पर आपको पूरा का पूरा मेंशन हो जाएगा, लेफ्ट के अंदर कितना चाहिए, राइट के अंदर कितना चाहिए, ठीक है। नेक्स्ट के लिए जैसे कि आपको टोटल यहाँ पर दिखा देगा, पहले लेवल के अंदर आपको दो चाहिए, फिर आपको टोटल छः, मतलब चार और लोग चाहिए तो चार और दो छः हो जाएगा इस तरीके से। और इसमें लिख रखा है नेक्स्ट लेफ्ट एंड राइट, तो लेफ्ट के अंदर आपको लेफ्ट और राइट के अंदर दो दो, नेक्स्ट के अंदर फोर फोर, फिर आठ आठ, सोलह सोलह, चालीस चालीस। यहाँ पर आपको पूरा का पूरा शो करता जाएगा, जैसे नीचे दो सौ छियालीस पूरा ऐड करके दिखा रखा है नेक्स्ट लेवल के अंदर कितना चाहिए आपको, फिर छः सौ छियालीस, फिर चौदह सौ छियालीस। तो ये लगभग पाँच लेवल कंप्लीट हो चुके हैं, छठा लेवल अभी चल रहा है, फोर्टी सिक्स आईडीज पेंडिंग रह गई और बारह सौ पचास हो जाएगा और सफायर लेवल हिट हो जाएगा गाइज। तो देखो लेफ्ट हैंड साइड में नेक्स्ट लेवल में मुझे यहाँ पर दो सौ आईडी चाहिए नेक्स्ट के अंदर, आप देख सकते हो वन सेवेंटी एट।
200 में से अभी लगभग थर्टी ट्वेंटी टू आईडीज़ हो चुके हैं और one seventy eight IDs pending है। राइट के अंदर आपको पूरा दिखाएगा 246, यहाँ पर भी आपको धीरे धीरे घटता फोर्टी सिक्स आईडी हो जाएंगी तो यहाँ पर भी 200 हो जाएगा। ओके गाइस, इस तरीके से हम अपना रैंक चेक कर सकते हैं। और एक और रैंक के अंदर यहाँ पर लिखा हुआ है लेफ्ट के अंदर 192 आईडीज़ हो गई हैं, राइट के अंदर 124 आईडीज़ हो गई हैं। यहाँ पर भी देख सकते हैं हम सारी चीज़ें। और 17-18 लेवल कमिंग सून है। तो गाइस 17-18 लेवल की भी पूरी कैलकुलेशन हो चुकी होंगी सिस्टम के अंदर, और जब भी हमें आएगा यहाँ पर शो कर देगा, ठीक है। उसके बाद हमारे इनकम्स के अंदर लास्ट इनकम है वीकली परफॉर्मेंस बोनस। आप यहाँ पर देख सकते हो कि डायरेक्ट आपने कितने क्या करे हैं, और यहाँ पर आपको ये वीकली बोनस शो कर जाएगा कितना कितना अमाउंट आपको पे इनकम, कितना इनकम मिला है। परफॉर्मेंस इनकम के अंदर इतना इतना आया था और टोटल पे कितना हुआ है। उसके बाद हम यहाँ पर चेक करेंगे वैलेट के अंदर। वैलेट के अंदर ACTIVATION फंड वॉलेट के अंदर हमें पहले चेक करना है, ठीक है। ACTIVATION फंड वॉलेट, यहाँ पर हमें क्या है कि पूरा का पूरा जो भी फंड होता है, जितने भी पूरा पूरा सिस्टम के अंदर जो भी ट्रांसफ़र हो, होते हैं ना, किसी की आईडी टॉपअप कर रही हो, किसी से लेवल इनकम, यहाँ पर सारी इनकम शो कर जाता है आपको, ए टू जेड इनकम, ठीक है। Fund receive from user ID, मतलब सब कुछ यहाँ पर आपको शो कर जाएगा, जितना भी सिस्टम के अंदर ट्रांजेक्शन जो भी हो रही होती हैं। जैसे कि आपको यहाँ पर मैं आपको दिखा देता हूँ, जैसे कि मैंने fund receive from user ID 2023 से मैंने अभी अपने ACTIVATION वॉलेट के अंदर डाला ही है। मैंने टॉपअप करी एक आईडी संजय जीरो सेवन चालीस डॉलर से, ठीक है। आज ही की डेट को, कल की डेट को मैंने राहुल सात सौ छियासी करके टॉपअप आईडी करी थी, दुर्गेश ट्वेंटी सेवन को मैंने दस डॉलर भेजे थे। फंड नहीं, इन्हों-, इनसे मेरे को फंड रिसीव हुआ है, ठीक है, fund receive from user ID. और टॉपअप यूज़र आईडी, जो भी हम आईडी एक्टिवेट करते हैं यहाँ पर शो कर जाता है, top up user ID, top up fund receive from user ID. इस तरीके से हम यहाँ पर देख सकते हैं अपना फंड जो भी रिसीव हो रहा होता है, इधर उधर आने जाने का सारा वैलेट ट्रांसफ़र के अंदर दिखाई दे, दे जाता है। उसके बाद इनकम वॉलेट के अंदर हमारी जो जो भी इनकम्स हो रही हैं, यहाँ पर आपको लेवल इनकम्स शो कर जाएगा, ठीक है। फंड ट्रांसफ़र जो हुआ है और क्रेडिट कितना हुआ है, स्पॉन्सर इनकम, जो भी हमारी यहाँ पर इनकम हुई है सिस्टम के अंदर, वहाँ पर आपका आना जाना था, यहाँ पर आपका आना आना क्रेडिट दिखा रखा है, ठीक है। जितनी भी आपकी इनकम्स होती है कि थर्ड लेवल से जो भी मतलब सिस्टम के अंदर आपको जितनी भी टीम से स्पॉन्सर से सारी जो इनकम हो रही है आपको यहाँ पर शो कर देगा इनकम लेजर के अंदर। यहाँ पर सिर्फ इनकम शो करेगा आपकी जो भी इनकम शो रखी है, ठीक है। वैलेट के अंदर फिर है विड्रॉल रिक्वेस्ट, जो हम यहाँ से विड्रॉल कर सकते हैं। विड्रॉल करने का सिंपल क्या तरीका होता है, सबसे पहले आपको विड्रॉल करने के लिए क्या करना है, प्रोफाइल के जान-, अंदर जाना है, अप-, अपडेट प्रोफाइल के अंदर जाना है, आपको बाइनेंस एप्लीकेशन के अंदर जाना है, ठीक है। और बाइनेंस एप्लीकेशन के अंदर जाने के बाद आपको सबसे पहले तो लॉगिन ही कर लेना है, ठीक है, लॉगिन कर लेना है। लॉगिन करने के बाद आपको, मैंने अभी दूसरे फ़ोन के अंदर अपना ये आईडी खोला हुआ है, तो यहाँ पर आपको डिपॉजिट के अंदर एक एड्रेस मिलेगा, मैं आपको यहाँ पर बता देता हूँ अभी।
तो दूसरे आपको वहाँ पर एक डिपॉजिट होता है, एक विड्रॉल होता है। विड्रॉल का मतलब होता है वहाँ पर विड्रॉल करना है, डिपॉजिट का मतलब होता है बाइनेंस के अंदर डिपॉजिट, बाइनेंस के अंदर डिपॉजिट करना फंड। तो यहाँ पर हमारा बाइनेंस का है three eight eight four four zero three three. तो जस्ट अभी लॉगिन हो गया आईडी, ठीक है। आपको अभी क्या करना है, अपने प्रोफाइल के अंदर आना है और इसको प्रो कर देना है, बाइनेंस प्रो के ऊपर क्लिक कर देना है, वैलेट के अंदर जाना है, ठीक है। अब यहाँ पर आपको ना स्पोर्ट आएगा और फंडिंग आएगा, ठीक है। जिसका भी नहीं बना, आप बाइनेंस का यूज़ अपना देख के आधार कार्ड, पैन कार्ड और बैंक अकाउंट से सिंपल बन जाता है। तो यहाँ पर आपको देखो क्या करना है, फिर right hand side down corner के अंदर वैलेट होता है, इसके ऊपर क्लिक कर देना है। यहाँ पर डिपॉजिट एंड विड्रॉल का ऑप्शन आपको दिखाई देता है, तो डिपॉजिट के ऊपर आपको क्लिक कर देना है, ठीक है। अगर आपको विड्रॉल करना है ना फंड, मतलब यहाँ से विड्रॉल करके आपको अपनी आईडी के अंदर ऐड करना है, तो यहाँ से विड्रॉल हो जाएगा। तो यूएसडीटी के ऊपर जाना है, सेंड विया क्रिप्टो नेटवर्क, और यहाँ पर आपने जो एड्रेस वहाँ पर कॉपी करा था, जितना भी फंड आप ऐड करना चाहते थे, वो जो एड्रेस आया था मैंने आपको विड्रॉल के ऑप्शन के ऊपर, सॉरी ऐड फंड के ऑप्शन के अंदर दिखाया था, तो यहाँ पर वो एड्रेस कॉपी कर देना है। अगर स्कैनर करना है तो स्कैन के ऊपर क्लिक कर देना है। नेटवर्क हमेशा सेलेक्ट करना है T R C twenty, network के ऊपर क्लिक करके बिल्कुल नीचे स्क्रॉल कर देना है टी आर सी ट्वेंटी के ऊपर, और जो भी आप अमाउंट दो सौ ऐड करोगे तो देखो एक सौ निन्यानवे ऐड होगा, तो आप वहाँ पर आपको वन नाइन्टी वन डालना है। और जो भी विड्रॉल करने के बाद जो स्क्रीनशॉट आता है कंप्लीट होने में दो, मैंने आपको वीडियो के अंदर बता रखा है, और वो स्क्रीनशॉट चिपका देना। अब फंड यहाँ से हमें डिपॉजिट करना है, हमें आईडी से फंड निकालना है, तो डिपॉजिट के ऊपर करना है। मतलब डिपॉजिट का मतलब होता है हम बाइनेंस के अंदर डिपॉजिट कर रहे हैं, विड्रॉल का मतलब होता है हम बाइनेंस से विड्रॉल, बाइनेंस से फंड को निकाल रहे हैं। तो यहाँ पर आपको फिर क्या करना है, यूएसडीटी सर्च कर देना है, ठीक है। डिपॉजिट के अंदर जाने के बाद तो आपको यहाँ पर सेलेक्ट करना है कौन सी स्मार्ट चेन है, तो नीचे सबसे नीचे स्क्रॉल करना है, T R C twenty smart chain है, और ये आ गया एड्रेस। इस एड्रेस को कॉपी करना है, ठीक है, या फिर स्कैनर को भी ले सकते हैं, लेकिन एड्रेस को कॉपी करना है। कॉपी करने के बाद आपको अपनी आईडी के अंदर आ जाना है, और जहाँ पर एड्रेस दे रखा है यहाँ पर एड्रेस को पेस्ट करना है, ठीक है। अपना हरियाणा जो भी सिटी है सेलेक्ट करना चाहें सेलेक्ट करना है, सिटी सेलेक्ट करना है, I S F the term and condition के ऊपर, और अपडेट कर देना है। अपडेट करते तुरंत अपडेट हो जाएगा विद इन सेकेंड, ठीक है। उसके बाद आपको यहाँ पर क्या करना है, वैलेट के अंदर जाना है, विड्रॉल रिक्वेस्ट का ऑप्शन डालना है। विड्रॉल रिक्वेस्ट के अंदर में सेलेक्ट वैलेट करना है, अवेलेबल फंड के ऊपर करना है, जो भी आपका मेन वॉलेट के अंदर फंड होगा ना, यहाँ से हम विड्रॉल कर सकते हैं, ठीक है। तो सिक्स सेवेंटी एट है, लेकिन मैं यहाँ से सिर्फ पंद्रह डॉलर का विड्रॉल लगाता हूँ, और यहाँ पर ट्रांजैक्शन पासवर्ड डालना है और सबमिट रिक्वेस्ट हो जाएगी, ठीक है। तो अभी मैं विड्रॉल नहीं करूँगा क्योंकि विड्रॉल करने का कोई मतलब नहीं रहता है। पंद्रह परसेंट के करीब करीब फंड कट जाता है, दस परसेंट तो यहाँ से कट जाएगा, और वहाँ पर भी डॉलर की प्राइस, जैसे हमारा अब यहाँ पर फंड आ गया, ठीक है, जैसे मैंने ऑलरेडी यहाँ पर मेरे नाइन्टी टू डॉलर पड़े हुए हैं, तो मैं यहाँ पर मेरा फंड आ जाएगा, पी टू पी के अंदर जाऊँगा, अब मेरे को सेल करने हैं अपने डॉलर, और सेल करने का भी यहाँ पर कोई मतलब नहीं, यहाँ पर बहुत सारे स्कैम हो रहे हैं, तो अपना क्या करना, अपना सीनियर से चीज़ें करवा लेनी है, ठीक है।
तो यहाँ पर आपको पी टू पी में जाना है, सेल के ऑप्शन बाय करना है तो यहाँ से बाय होते हैं, सेल करने में जाओगे तो सेल हो जाएंगे। यहाँ पर जो आपको सेल करने की प्राइस है जैसे 89.32 में जाएगा आपका सेल होके, 10% डिडक्ट होने के बाद आपको यहाँ पर 89 पॉइंट, देखो लिमिट दे रखी है, 5 लाख का सेल करोगे, 5 लाख से 20 लाख के तब आपको पड़ेगा, 2 लाख का, 50,000 का, 30,000 का, 80,000, 55,000, मतलब जितनी 15 डॉलर के लिए आपको सिंपल कितना ढूंढना पड़ेगा, सिर्फ जो 1200-1300 रुपये दे रहा है। तो आपको नीचे जाना है या फिर राइट हैंड साइड के अंदर फिल्टर का ऑप्शन आ रहा होगा, ठीक है, उस फिल्टर के ऑप्शन के ऊपर क्लिक करना है, अमाउंट डालना है आपको यहाँ पर, ठीक है, और लाइक यूपीआई आप जो भी सिलेक्ट करना चाहो, यूपीआई आईएमपीएस के थ्रू, मतलब जो जो भी आप आपने ऑप्शन दे रखे हैं जिसके थ्रू आप फंड यहाँ से रिसीव करोगे अपने डॉलर को सेल करके, तो यहाँ पर वो सेलेक्ट कर सकते हैं। और पे टाइम लिमिट 15, यहाँ पर हम कंट्री डाल दिया, और एंटर अमाउंट, अमाउंट आपको डालना है यहाँ पर आईएनआर के अंदर, जैसे कि मान लेते हैं कि आप जैसे पंद्रह डॉलर तेरह सौ रुपये होता है या फिर चार हज़ार रुपये मान लेते हैं, चार हज़ार रुपये, तो कंफर्म कर दिया आपने। कंफर्म करने के बाद आपको ये मिल गया चार हज़ार से लेके तिरसठ सौ ग्यारह, एट्टी एट पॉइंट नाइन आपको पे करेंगे ये सेल करने के बाद। लेकिन यहाँ से चीज़ें मत ही करना, बहुत सारी गड़बड़ हो जाती हैं आजकल। तो ट्रांजैक्शन पासवर्ड डालना, रिक्वेस्ट जाएगी, सिस्टम 5 से 10 मिनट के अंदर, अ, आपकी रिक्वेस्ट को एक्सेप्ट करेगा और आप फिर आपके जो फंड है, अ, वहाँ पर आपके पास ट्रांसफ़र हो जाएंगे और वहाँ से आप विड्रॉल कर सकते हो, ठीक है। ये था हमारा वेबसाइट से रिलेटेड, ठीक है। आपको कोई भी क्वेरी है तो विड्रॉल रिपोर्ट के अंदर यहाँ पर आपकी सारी रिपोर्ट्स शो हो जाएंगी। अभी मैंने कोई विड्रॉल लगाया नहीं तो यहाँ पर कुछ शो नहीं होगा, ठीक है। उसके बाद आपको यहाँ पर मेल बॉक्स है, यहाँ पर आप अपनी कोई भी क्वेरी हो क्वेरी भेज सकते हो, सेंड क्वेरी के अंदर क्लिक करके जो भी आपको क्वेरी है, सब्जेक्ट और क्वेरी, ठीक है, जैसे कि हम मेल करते हैं वैसे कर देना और क्वेरी के ऊपर क्लिक कर देना है। उसके बाद आपको मेल बॉक्स के ऊपर, अ, इनबॉक्स के अंदर, इनबॉक्स के अंदर यहाँ पर आ जाएगा कि जो भी आपने क्वेरी डाली हुई है उसका क्या रिपोर्ट है। पासवर्ड चेंज करना है तो चेंज लॉगिन पासवर्ड और चेंज ट्रांजैक्शन पासवर्ड है। यहाँ से आप लॉगिन के ऊपर क्लिक करोगे तो जो आपका पुराना पासवर्ड है वो डाल देना है। न्यू अगर भूल गए हो तो जब आप लॉगिन करते टाइम फॉरवर्ड पासवर्ड का ऑप्शन आता है तो फॉरवर्ड पासवर्ड यहाँ से कर सकते हो। उसके बाद चेंज ट्रांजैक्शन पासवर्ड के अंदर अपन ट्रांजैक्शन पासवर्ड चेंज करना चाहें तो पुराना डालना है, अगर नहीं याद है तो सेम प्रोसेस से फॉलो कर देना है, ठीक है। तो यहाँ से हम लॉग आउट कर देते हैं। तो ये था वेबसाइट का सिंपल सा फंडा। विड्रॉल का भी मैंने आपको प्रोसेस बता दिया, लेकिन विड्रॉल करना मत, 10 से पंद्रह, पंद्रह परसेंट तक कट जाएगा पैसा। उससे बढ़िया अपन अपने अपने फंड आईडी एक्टिवेट करा, करवा सकते हो।